दोस्तों, कोई त्योहार हो या कोई शुभ अवसर हो या फिर भगवान को प्रसाद में चढ़ाना हो तो हम गेहूं के आटे से तरह तरह की मिठाइयाँ घर में ही बनाते हैं। ऐसी ही एक sweet snack की रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ, जिसे पुए बोला जाता है, जिसे हम आसानी से घर में ही मिलने वाले सामान से बनाएंगे। नमस्कार दोस्तों, tanu veg kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गेहूं के आटे के पुए बनाने के लिए हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है, दो चम्मच पिसी हुई चीनी ली है, एक कप दूध लिया है, एक चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच सोडा, तलने के लिए दो कप घी, दो चम्मच नारियल का बुरादा, दो इलायची, चार पांच काली मिर्च। एक बड़े बर्तन में एक कप गेहूं का आटा डाल दिया है, दो चम्मच नारियल का बुरादा, एक चौथाई चम्मच मीठा सोडा, एक चौथाई चम्मच नमक, एक चम्मच सौंफ, दो चम्मच पिसी हुई चीनी डालकर ड्राई मिक्स करेंगे। जब ये सभी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब इसमें एक कप दूध लेकर धीरे धीरे करके इसमें दूध डालना है और एक चम्मच से मिक्स करते जाएंगे। ये हमने फुल फैट मिल्क लिया है। दूध रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा दूध मिक्स करते जाएंगे और एक लम्प फ्री बैटर बना लेंगे। एक साथ पूरा दूध नहीं डालना है, नहीं तो गांठें आ जाएंगी और उसको दूर करना मुश्किल होगा। पाँच मिनट इस तरह से मिक्सचर को फेंटना है। फेंटने से हल्का हो जाएगा, तभी हमारे पुए बनेंगे जालीदार। अब कंसिस्टेंसी चेक करेंगे कितना थिक है बैटर। थोड़ा सा दूध डालकर और इसको पतला करेंगे। पाँच मिनट के लिए रख देंगे, जिससे आटा और अच्छे से फूल जाएगा। पाँच मिनट बाद चेक करेंगे, देखिए इस तरह का बैटर हो गया है। मीठा सोडा डालने से बबल्स आ गए हैं। अब इसमें दो इलायची और चार पांच काली मिर्च को कूटकर तैयार कर लिया है और मिक्सचर में डाल देना है। इलायची और काली मिर्च को फ्रेश कूट कर ही डालना चाहिए, जिससे इनका फ्लेवर अच्छा आता है। दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं, मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रेसिपी को शुरू से आखिरी तक पूरा देखिएगा, क्योंकि बीच में कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स बताए जाते हैं। अभी बैटर बनकर तैयार हो गया है। अब इसे तलने के लिए एक भारी तले की कढ़ाई गर्म करने रखेंगे, जिसमें तलने के लिए हमने घी डाल दिया है। तब कढ़ाई का तापमान चेक करेंगे। एक छोटी गोली बनाकर डालना है। गोली अगर एक साथ राइज होती है तो कढ़ाई में पुए छोड़ सकते हैं।
एक छोटी चम्मच में बैटर लेकर इस तरह से कढ़ाई में छोड़ना है। ज़्यादा ऊंचाई से नहीं छोड़ेंगे, पास में आकर इस तरह से गोलाई में बैटर डाल देना है। इस तरह से कढ़ाई में चार से पाँच पुए ही अच्छे से तल पाएँगे। पुए दूर दूर छोड़ने हैं, नहीं तो चिपक जाएँगे। आँच को मध्यम से धीमा करेंगे। तीन से चार मिनट में एक साइड गोल्डन हो जाएगा। जब एक साइड गोल्डन दिखने लगे तब इनका साइड चेंज करेंगे। पलटकर दूसरी साइड भी गोल्डन तल लेना है। इस तरह से दोनों तरफ पुए गोल्डन हो जाएँगे, अच्छी खुशबू आने लगेगी। दोस्तों, अगर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, कमेंट्स करके अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा। अब ये पुए दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। इनको एक चम्मच से इस तरह से निकाल लेंगे। कढ़ाई के किनारे लाकर इस तरह से थोड़ा सा दबाएंगे और एक प्लेट में रखते जाएंगे, जिससे एक्स्ट्रा घी कढ़ाई में ही गिर जाएगा। इस तरह से एक बैच में ये पुए तैयार हो गए हैं और बचे हुए पुए भी इसी तरह से कढ़ाई में छोड़कर तल लेंगे। इस तरह से एक कप आटे से 10 से 12 पीस अच्छे से बन जाते हैं। देखिए कितने सॉफ्ट गोल्डन स्पंजी पुए बने हैं। खाने में तो इतने लाजवाब हैं कि आप एक बार खाएंगे तो बार-बार बनाकर खाना चाहेंगे। अब इनको ठंडा होने पर पिसी हुई चीनी इस तरह से डस्ट कर देनी है। कितना आसान है गेहूं के आटे से मीठे पुए बनाना, तो आप भी बनाइए और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलिए। एक और नई रेसिपी कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ देखते रहिए tanu veg kitchen. Thanks for watching.